तभी टकबक को एक उपाय सूझा। वह तुरंत अपनी मित्र चींटी के पास गया। दोनों दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई। Then he got an idea. वह तुरंत अपनी मित्र चींटी के पास गया। अपने मित्र, मित्र यानी दोस्त, फ्रेंड, चींटी के पास गया। चींटी यानी ant. They make they made a plan. उधर हाथी पेड़ के नीचे नीचे आराम कर रहा था। कुछ ही देर में उसे नींद आ गई। चींटी चुपके चुपके से हाथी की सूंड में घुस गई। The ant was sleeping and this चींटी यानी sorry ant elephant was sleeping and ant went secretly to his trunk. Whose trunk? Elephant's trunk. Who went? Ant went. Secretly entered the trunk of elephant. <clears throat> उसने हाथी की सूंड में जोर से काटा। हाथी हाथी दर्द से तड़प उठा। वह इधर उधर उछलने लगा, पर किसी भी तरह दर्द कम नहीं हुआ। उधर हाथी हाथी को दर्द से तड़पता देख ची चींची और टकबक बहुत खुश थे। आ, इतने में जंगल के सभी जानवरों भी वहाँ आ गए। All the animals of the forest came over there. चींटी ने पूछा, हाथी भाई, क्या अभी भी तुम पशु पक्षियों को तंग करेगा? Now you will still you will give the harassment to all the animals and birds. Then हाथी रिप्लाइड, हाथी बोला, नहीं नहीं चींटी रानी, मुझे क्षमा कर दो। Please forgive me, I will never do from next time onwards. मैं आगे से किसी को भी पशु पक्षियों को तंग नहीं करूँगा। तंग यानी हरासमेंट। और न ही अपनी शक्ति पर घमंड करूँगा। I will not proud of my power also. मैं समझ गया है कि कभी किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। One should not in not small. यह सुनकर चींटी हाथी की सूंड से बाहर निकली आई। उसके बाहर आते ही हाथी को दर्द से छुटकारा मिलाया। As soon as he came out from his trunk, then he, then elephant got Then elephant got आराम और get rid of the pain. इस प्रकार एक नन्ही सी चींटी ने विशालकाय हाथी को घमंड चूर चूर कर दिया। Like this, like this चींटी यानी ant teach a lesson to elephant. What we will learn from this lesson means no one no one is small and no one is big. इस कहानी से हम यह सबक मिलता है कि किसी को भी कभी भी किसी को भी छोटा नहीं समझना चाहिए। Thank you children.